नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक और नए शानदार वीडियो में। बात करने वाले हैं यूपी बीएड काउंसलिंग जो है शुरू हो चुका है। यूपी बीएड काउंसलिंग कैसे करना है, इसके लिए क्या क्या इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको लगेंगे, कितना रुपया Application Fee देना है और Schedule क्या है, फर्स्ट राउंड का काउंसलिंग कब से कब तक होगा और अलॉटमेंट कब होगा, कब आपको एडमिशन लेना है, कब आपका जो है College Fee जमा करना है, सब चीज आ चुका है। सेकेंड राउंड का, थर्ड राउंड का और डायरेक्ट एडमिशन का प्रोसेस क्या होता है, सब चीज हम आपको बताने वाले हैं। तो वीडियो को फ्रेंड्स आप लास्ट तक देखिए और समझिए कि यूपी बीएड का जो है काउंसलिंग कैसे करना है। तो चलिए मैं आपको ले चलता हूं अपने कंप्यूटर के स्क्रीन पे और यूपी बीएड काउंसलिंग से रिलेटेड जो भी इंपोर्टेंट जानकारी है, फॉर्म कैसे भरना है, Application Fee, Schedule, सब चीज हम आपको जो है बताने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा और अपने दोस्तों को भी जरूर शेयर करिएगा। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है Official Website है जहां से आप जो है यूपी बीएड का काउंसलिंग का फॉर्म भरेंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे आ चुका है date, main counselling registration phase one start हो रहा है तेरह अगस्त यानी आज से ही, और main counselling registration phase two start होगा पच्चीस अगस्त से, और पूल काउंसलिंग होगा ग्यारह सितंबर से, और डायरेक्ट एडमिशन अगर मान लीजिए किसी का फेज वन फेज टू में नहीं एडमिशन हुआ तो डायरेक्ट एडमिशन जाके ले सकता है बीस सितंबर से। तो ये इंपॉर्टेंट डेट है। इसके अलावा और भी यहाँ पे काउंसलिंग Schedule आपको देखने को मिलेगा, गाइडलाइंस देखने को मिलेगा, और यहीं से आपको लॉगिन करके जो है आपको फॉर्म को भरना है काउंसलिंग के लिए। तो मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो अपना user ID, password, captcha code भर के आप लॉगिन करके आप जो है अपना काउंसलिंग स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन काउंसलिंग से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है कि कितने रैंक वालों का जो है काउंसलिंग कब है, कितना से कितना रैंक है आपका, तो काउंसलिंग आप जो यहाँ पे करने वाले हैं। तो यहाँ से हम काउंसलिंग Schedule को जो है डाउनलोड कर लेते हैं और काउंसलिंग Schedule में जो भी जानकारी है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है और जो भी गाइडलाइंस है उसको हम आपको बताते हैं ताकि आपको जो है आगे चल के कोई भी दिक्कत ना हो। देखिए फेज वन का जो काउंसलिंग स्टार्ट हो रहा है फ्रेंड्स, वो आप देख सकते हैं यहाँ पे फेज वन, यहाँ ऑनलाइन काउंसलिंग Schedule लिखा हुआ है और यहाँ फेज वन जो है जिसका रैंक एक से लेकर पचहत्तर हजार के बीच है उनका जो है काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन जो है तेरह अगस्त से स्टार्ट है। और वो अपना जो है अगर तेरह अगर आज आप रजिस्ट्रेशन कर देते हैं तो चॉइस और फिलिंग जो है कल से करेंगे, चौदह से लेकर सत्रह के बीच आप करने वाले हैं। तो ये आपका जो है रहने वाला है। और अठारह उन्नीस को भी आपका यहाँ पे जो है काउंसलिंग रजिस्ट्रेशन होगा और चॉइस फिलिंग होगा। मतलब क्या कि जिनका रैंक एक से लेकर पचहत्तर हजार के बीच है वो अपना काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग ये सब जो है आप तेरह अगस्त से लेकर आप उन्नीस अगस्त तक करने वाले हैं। अब जिनका भी इसके बीच इसके बीच रजिस्ट्रेशन हो जाएगा उनका जो है यहाँ पे एक दिन एक्स्ट्रा चॉइस फिलिंग भी मिल रहा है। बीस तारीख को जो रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिया है वो चाहे चॉइस फिलिंग बाकी रह गया है तो बीस को एक और एक्स्ट्रा समय मिल रहा है। और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन जो है एक दिन पहले स्टार्ट हो रहा है, चॉइस फिलिंग आपका जो है इतना से इतना के बीच होगा।
अब जो सीट अलॉटमेंट होगा वो 21 अगस्त को हो जाएगा। जो भी कैंडिडेट्स जो है इतना से इतना के बीच अपना चॉइस फिलिंग कर देंगे, रजिस्ट्रेशन कर देंगे, उनका सीट अलॉटमेंट 21 तारीख को हो जाएगा कि उनको कौन सा कॉलेज प्राप्त हुआ है। अब जब उनका कॉलेज प्राप्त पता चल गया, सीट अलॉटमेंट पता चल गया, तो वो अपना जो है सीट कंफर्मेशन का जो फी होता है, पचास हजार के आसपास फी आपको जमा करना होता है, तो वो जो फी है वो आप जो है जमा करेंगे 22, 23, 24, 3 दिन अपना जमा करेंगे और अलॉटमेंट लेटर भी डाउनलोड करेंगे फी जमा करने के बाद से। तो ये आपका जो है एडमिशन का प्रोसेस यहाँ पे रहने वाला है। और जब आपका अलॉटमेंट लेटर आ जाएगा तो आप जाके अपना एडमिशन ले लीजिए। तो ये आपका जो है प्रोसेस पहला फेज का यहाँ पे बताया गया है। अगर हम बात करें फेज टू का, तो फेज टू में आपका बताया गया कि पचहत्तर हजार एक सौ से लेकर बाकी के जितने भी रैंक हैं, जितना भी आपका कट ऑफ है, उसके हिसाब से यहाँ पे रजिस्ट्रेशन स्टार्ट होगा 25 अगस्त से। यानी फेज टू का रजिस्ट्रेशन जो है पचहत्तर हजार एक से लेकर आगे जितना तक भी मतलब है आपका रैंक, वो यहाँ पे सभी लोग जो है क्या करेंगे, अपना 25 अगस्त से रजिस्ट्रेशन स्टार्ट करेंगे और चॉइस फिलिंग वगैरह सब जो है करेंगे यहाँ पे 31 अगस्त तक। और इनका चॉइस फिलिंग एक दिन और एक्स्ट्रा दिया गया है 1 सितंबर तक। सीट अलॉटमेंट इनका हो जाएगा कितना तारीख को, तो 2 सितंबर तक। अब यहाँ पे इनका जो यहाँ पे सीट कंफर्मेशन और फी जो पेमेंट होगा ये आपका चलने वाला है कब से कब तक, तो यहाँ पे आपको दिया गया है जो कि 3 सितंबर से लेकर 8 सितंबर तक। तो देखिए फ्रेंड्स, अगर आप मेरे द्वारा काउंसलिंग करवाना चाहते हैं, अगर आपका फेज वन में यहाँ पे आया हुआ है काउंसलिंग का रैंक, तो आप फेज वन में एक से पचहत्तर हजार के बीच आपका रैंक है, तो आप मेरे द्वारा भी काउंसलिंग करवा सकते हैं। मेरा मेल आईडी आपको मेल करना होगा मेरे को, मैं अपना मोबाइल नंबर आपको साथ साझा करूंगा और काउंसलिंग का पूरा प्रोसेस आपका करके मैं दे दूंगा। तो ये आपका जो है आपका जो है Schedule है। मेरा मेल आईडी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा या मेरे को मेल कर सकते हैं, बायो में आपको मेरा मेल मिल जाएगा। मैं बोल भी देता हूँ D S dot helping at the rate Gmail dot com, ये मेरा मेल आईडी है। आप हमें काउंसलिंग के लिए एसएमएस कर सकते हैं। देखिए मैं ज्यादा लोगों का नहीं करूंगा, पांच छह लोग तक ही कर सकता हूँ, ठीक है ना। अब यहाँ पे आपको जो है ना नौ सितंबर को और दस सितंबर को ना सीट रिलीज कर दिया जाएगा मैट्रिक्स अपडेशन के लिए कि आपका कहाँ कितने सीटें खाली रह गई है। इसके बाद आता है हमारा जो है पूल काउंसलिंग। पूल काउंसलिंग वो होता है जिनका जो है फेज वन में या फेज टू में जो है ना सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ है या किसी कारणवश से जो है वो काउंसलिंग में भाग नहीं लिए थे, वो अपना डायरेक्टली जो है पूल काउंसलिंग करा सकते हैं राउंड टू का, ठीक है ना। तो ये राउंड वन में जो है मेन काउंसलिंग चलेगा आपका, देख सकते हैं यहाँ पे, और इसके बाद से पूल काउंसलिंग स्टार्ट होगा और फिर थर्ड में डायरेक्ट एडमिशन होगा। आप जिस भी विश्वविद्यालय में एडमिशन लेना चाहते हैं वहां जाके अपना एडमिशन डायरेक्टली आप ले सकते हैं। तो ये भी आपके पास जो है यहाँ पे ऑप्शन रहता है। तो पूल काउंसलिंग यहाँ पे बताया गया फ्रेंड्स कि इसका जो रजिस्ट्रेशन एंड चॉइस फिलिंग होगा जो कि ग्यारह सितंबर से लेकर आपका जो है ना 15 सितंबर से रहने वाला है और 16 सितंबर तक आप चॉइस फिलिंग भी करेंगे। और इन, इन लोगों का सीट अलॉटमेंट हो जाएगा 17 सितंबर को, जो कि यहाँ पे लिखा हुआ है, और इनका डाउनलोड डाउनलोड होगा अलॉटमेंट लेटर 18 और 19 को। तो ये आपका जो है पूल काउंसलिंग होला। डायरेक्ट एडमिशन अगर आप लेना चाहते हैं, आपका कोई भी मान लीजिए पूल काउंसलिंग में भी सीट अलॉटमेंट नहीं हुआ, किसी में भी सीट अलॉटमेंट बहुत कम रैंक है आपका, तो आप डायरेक्ट भी एडमिशन ले सकते हैं, डायरेक्ट जो बचे हुए सीट है उस पर। तो इसका जो Schedule है वो बीस सितंबर से लेकर अट्ठाईस सितंबर तक आपका चलने वाला है। तो हमने यहाँ पे काउंसलिंग Schedule के बारे में बात किया। अब हम आपको कुछ इंपोर्टेंट जो है जानकारी बताएंगे जिससे आपको बहुत मदद मिलेगा यहाँ पे किस लिए काउंसलिंग कराने में, कि आपका फी क्या है, आ, क्या क्या गाइडलाइंस रखना है, डॉक्यूमेंटेशन क्या क्या लगना है, ये सब जो आपको यहाँ पे बताने वाले हैं। तो प्रथम चरण का जो मुख्य काउंसलिंग है वो एक से लेकर पचहत्तर स्टेट रैंक आपका है तो आप करेंगे, और फेज टू में आपका मैंने बताया पचहत्तर हजार एक से लेकर बाकी के जो रैंक है वो सभी छूटे अभ्यर्थियों के लिए यहाँ पे यहाँ पे काउंसलिंग चलने वाला है। और द्वितीय चरण का जो पूल काउंसलिंग है उसके बारे में बताया गया कि सभी छूटे हुए ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने प्रथम राउंड के प्रथम एवं द्वितीय फेज में प्रतिभाग ही नहीं लिया है अथवा उन्हें कोई भी सीट आवंटित नहीं हुआ है, ऐसे सभी अभ्यर्थी पूल काउंसलिंग में प्रतिभाग कर सकते हैं। और यहाँ पे तृतीय चरण चालू होता है जिसमें सीधे प्रवेश आपको होते हैं सभी स्टेट रैंक धारकों के लिए, और चतुर्थ चरण में अल्पसंख्यक संस्थानों में सीधे प्रवेश यहाँ पे लिया जाता है। अब यहाँ बताया गया कि all candidates those who have not allotted seat in first round phase one can directly go choice filling. अगर मान लीजिए आपका जो है ना फर्स्ट राउंड में जो है नहीं आया, सपोज आपने फर्स्ट राउंड में जो है ना यहाँ पे फॉर्म फिलअप किया और आपका जो है चॉइस वगैरह सब कर लिया, फी वगैरह जमा कर दिया, तो उनको दोबारा फी जमा करने की आवश्यकता नहीं, वो सीधे जो है चॉइस फिलिंग में भाग ले सकती हैं। यहाँ पे सेकेंड राउंड के बारे में बताया गया पूल काउंसलिंग, और थर्ड राउंड एडमिशन बताया गया है। इसके बाद से यहाँ पे आपको ना एक अकाउंट भी देना होगा। मान लीजिए आपका फर्स्ट राउंड में यहाँ पे नहीं आता अलॉटमेंट होता है, तो जो आपका फी होता है वो आपका रिफंड होता है। तो ये आपको अकाउंट नंबर देना जरूरी है। अकाउंट नंबर जो आपके माता पिता या आपका खुद का भी हो सकता है। और ध्यान रहे जनधन खाता आपको नहीं देना क्योंकि उसमें लिमिटेशन होता है अमाउंट ट्रांसफर का, तो ये भी आपको विशेष ध्यान देना है। इसके बाद से यहाँ पे आपको और भी इंपॉर्टेंट जानकारी बताई गई है कि पंजीकरण पूरी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए सत्तावन सौ पचास रुपए का भुगतान केवल ऑनलाइन मोड में net banking, debit card, credit card के द्वारा जो है किया जाएगा। मतलब अगर आप पहली बार जब काउंसलिंग के लिए फॉर्म भरेंगे ना, यहाँ से लॉगिन करके मैं दिखाना चाहूंगा, यहाँ जब आप लॉगिन करेंगे अपना फॉर्म भरेंगे ना, तो वहां पे आपको Application Fee देना होगा। Application Fee सत्तावन सौ पचास रुपये आपका लेंगे। पांच हजार रुपया जो होगा आपका इंस्टीट्यूशन फी होगा, जो कि आगे चल के जो है वो माइनस हो जाएगा जो आपका College Fee होता है उसमें। और सात सौ पचास रुपया आपका काउंसलिंग फी रहेगा जो कि नॉन रिफंडेबल होगा। ये ध्यान रहे, सात सौ पचास रुपया किसी भी कीमत पे आपका रिफंड नहीं होगा। मान लीजिए आपने काउंसलिंग के लिए फॉर्म भरा और आपका सीट अलॉटमेंट नहीं होता है, तो ये पांच हजार जो रुपया आपने दिया हुआ है ना एक्स्ट्रा, वो आपका रिफंड हो जाएगा जो कि आप अकाउंट नंबर देंगे। या लिखा हुआ यदि कॉलेज अभ्यर्थी को सीट आवंटित नहीं होती है तो कॉलेज की अग्रिम जो राशि होती है पांच हजार उनके द्वारा विवरण दिए गए खाते में वापस कर दी जाएगी। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात यह भी है कि मान लीजिए बहुत सारे लोग अपीयरिंग वाले फॉर्म भर देते हैं, तो यहाँ पे लिखा हुआ है कि जिनका अंतिम वर्ष का परीक्षा फल जो है घोषित नहीं हुआ है और उनका जो है सीट आवंटित हो जाता है ना, तो उनका यहाँ पे ना कोई भी फीस वापस नहीं किया जाएगा। पांच हजार वाला भी और सात सौ पचास रुपये तो ऐसे भी नॉन रिफंडेबल है। तो ये आप विशेष ध्यान दीजिएगा, आपका सीट जो है अलॉटमेंट हो जाता है और आपका रिजल्ट नहीं आता है तो फिर आप रिजेक्ट हो जाएंगे, तो फी आपका रिफंड नहीं होगा। इसके बाद से यहाँ पे आपको चॉइस फिलिंग के बारे में बहुत सारी इंपॉर्टेंट बताया गया है। सात सौ पचास रुपया जो है वो आपका नॉन रिफंडेबल यहाँ पे रहता है। काउंसलिंग के लिए पंजीकृत अभ्यर्थियों को अपना पसंद के अनुसार अपना विकल्प भरेंगे। जो भी कॉलेज आप चूज करना चाहते हैं वो आप चूज कर सकते हैं। एक बार आप प्रीवियस कटऑफ भी ध्यान में रखते हुए आप अपना जो है चॉइस फिलिंग करेंगे तो आपके लिए बेहतर होगा। Candidates can be filled multiple session, आप मल्टीपल सेशन में फील्ड कर सकते हैं। There is option to save choice. मान लीजिए आपने दस कॉलेज चॉइस कर लिया लॉग इन करके, मान लीजिए आपने यहाँ पे अपना जो है लॉग इन किया और लॉग इन करके आपने जो है दस कॉलेज या पांच कॉलेज का चॉइस कर लिया, तो सेव कर लीजिए और फिर आप research करिए कि दो तीन कॉलेज और मैं ऐड कर लेता हूँ, चार पांच और ऐड कर लेता हूँ, फिर उसको सेव कर लीजिए। बाद में आप उसे लॉक भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे बताया गया कि विकल्प का अंतिम है और एक बार लॉक हो जाने के बाद इसे बदला नहीं जा सकता है। तो ये चीज आपको ध्यान देना है, लॉक नहीं करना है। लॉक आपको सोच समझ के करना है। जब आपका पूरा चॉइस फिलिंग कंप्लीट हो जाएगा, जो भी कॉलेज आप चॉइस करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे लॉक करेंगे। इसके बाद से डॉक्यूमेंटेशन में आपको क्या क्या लगेगा, जब आपका सीट अलॉटमेंट हो जाएगा, कंफर्मेशन लेटर आपका आ जाएगा, तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, ये जो भी चीजें आपको बताएंगे आप ध्यान से देखिएगा, समझिएगा। सबसे पहले तो आपने जो आवेदन फॉर्म भरा हुआ है वो आपका लगेगा, प्रोविजनल अलॉटमेंट और कंफर्मेशन लेटर लगेगा, जो आप चॉइस फिलिंग के बाद जो रिजल्ट आएगा कि आपको कॉलेज मिला कि नहीं मिला, वो कंफर्मेशन लेटर होता है, अलॉटमेंट लेटर वो आपको लेकर जाना है। और जो आपका स्कोर कार्ड है, प्रवेश पत्र और आवेदन पत्र स्कोर कार्ड, इसका भी आपको फोटोकॉपी लेकर जाना है, एडमिट कार्ड, स्कोर कार्ड, ये जो भी होता है। फिर आपका जो है टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट और सभी जो है सेमेस्टर का मार्कशीट जो आपका ग्रेजुएशन वाला है, अगर आप पीजी पे भरे हैं तो पीजी तक का जो है पूरा जो है सर्टिफिकेट मार्कशीट चाहिए फाइनल। और अगर आप वेटेज लेना चाहते हैं तो इसके लिए आपका जो भी ओरिजिनल सर्टिफिकेट हो, जैसे कि जाति, निवास, ये जो भी होता है वो सब आपको देना है। एक गवर्नमेंट आईडी प्रूफ भी आपको देना है, एक्स सर्विसमैन या और भी बहुत सारा होता है ना, तो वो आप हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे जो है सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट को देंगे। दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ और फी रिसिप्ट, जितना आपने फी जमा किया हुआ है, जैसे पाँच हजार का फी रिसिप्ट आप देंगे क्योंकि यहाँ पे आप जमा करेंगे, सात सौ पचास प्लस इसमें ऐड रहेगा, तो ये फी रिसिप्ट भी आपको यहाँ पे ऐड करना है। अगर आप आवेदन फॉर्म भरे थे तो उसका भी फी रिसिप्ट होता है, वो भी आप यहाँ पे देंगे। तो ये सब चीजें यहाँ पे आपको डॉक्यूमेंट्स में लगने वाले, सबके लिए सेम डॉक्यूमेंट्स रहेगा, फर्स्ट राउंड का भी सेकेंड राउंड का भी, ये चीज आप यहाँ पे देख लेंगे। यहाँ पे यदि कोई अभ्यर्थी जिसे महाविद्यालय आवंटित नहीं किया गया, विद्यालय में रिपोर्ट नहीं करता है, तो महाविद्यालय की जो फीस है वो वापस नहीं की जाएगी। तो जो महाविद्यालय का फीस लगता है ना सीट अलॉटमेंट होने के बाद से, वो भी आपको ऑनलाइन ही जमा करना होता है, वो आपका जो है रिफंड नहीं होगा। मैं एक बार आपको जो है अच्छे से फीस समझाता हूँ कितना रुपया फी लगेगा। देखिए यहाँ पे जो आपका ना फेज वन एवं फेज टू जो मुख्य काउंसलिंग है उसका यहाँ पे फी बताया गया, फी स्ट्रक्चर क्या है। तो काउंसलिंग फी साढ़े सात सौ रुपया और अग्रिम कॉलेज शुल्क यहाँ पे पांच हजार लगेगा आपको। पांच हजार यहाँ पे अगर सीट अलॉटमेंट नहीं होता है तो वो वापस कर देता है, अगर आपका सीट अलॉटमेंट हो जाता है आप एडमिशन लेते हैं तो फिर वापस नहीं होता है। इसके बाद यहाँ पे आपको ना आ, बताया गया है कि to be paid as a per fee allotment institute, आवंटित कॉलेज में फीस के अनुसार भुगतान किया जाएगा। तो ये सीट कंफर्मेशन के बाद आपको होता है। अब द्वितीय चरण में यहाँ पे बताया गया कि सात सौ पचास रुपये आपका काउंसलिंग फी और अग्रिम कॉलेज शुल्क इसमें इक्यावन हजार दो सौ पचास रुपया लगेगा। यानी जिनका जो है पचहत्तर हजार एक से ज्यादा जो है रैंक है उनका फी यहाँ पे बढ़ जाएगा, इक्यावन हजार दो सौ पचास रुपये आपको एडवांस इंस्टीट्यूट फी भी ऐड करना है फॉर्म भरते समय ही। तो ये आपको जो है एडवांस इंस्टीट्यूट फी यहाँ पे आपको देना होगा। तो ये सारी चीजें फ्रेंड्स यहाँ पे आपको ऑलरेडी दे दिया है, आप इसे डाउनलोड करके अपने अकॉर्डिंग पढ़ेंगे समझेंगे। तृतीय चरण की सीधा प्रवेश में भी बताया गया कि सात सौ पचास रुपये तो आपका काउंसलिंग फी लगेगा ही लगेगा और एडमिशन फी जो है आपको इंस्टीट्यूट में ही भुगतान करना होगा जो भी वहां पे रिक्वायर्ड होगा। फिर यहाँ पे जो है फोर्थ राउंड का जो यहाँ पे माइनॉरिटी सीट्स होता है ये काउंसलिंग फी आपका लगेगा ही लगेगा और डायरेक्ट एडमिशन जब आप करेंगे तो कॉलेज में जो शुल्क होगा उनका जो भी अपना शुल्क होगा वो आप वहां पे जमा करेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट गाइडलाइंस था फ्रेंड्स यूपी बीएड काउंसलिंग को लेकर। अब देखिए मेरे पास डाटा नहीं होने की वजह से ना मैं यहाँ पे काउंसलिंग करके आपको नहीं दिखा सकता हूँ क्योंकि मेरे पास डाटा ही नहीं है। तो आप मेरे को डाटा प्रोवाइड करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मेरा mail ID D S dot helping at the rate Gmail dot com है, आप जो है वहाँ पे मेल करिए, मैं आपका जो है काउंसलिंग करके एक वीडियो भी बना के पब्लिश कर दूंगा। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी समझ में आया होगा। आपके मन में कोई भी डाउट्स है comment है comment बॉक्स में पूछिएगा। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।